हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम क्लास 10 के विज्ञान का सबसे इम्पोर्टेंट चैप्टर प्रकाश का परावर्तन तथा अपवर्तन से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न बनते हैं उन सभी महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्नों को यहाँ पे देखेंगे। फ्रेंड्स, इसमें उन सभी क्वेश्चन को लिया गया है जो आपके पिछले साल 2023 के पेपर 2022, 2020, 2019, 2018 में ये सभी प्रश्न कई बार रिपीट हो चुके हैं और 2024 में होने वाले फ्रेंड्स बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए ये सभी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट साबित होगा। फ्रेंड्स, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, आपके सामने पहला नंबर का सवाल है कि समतल दर्पण की फोकस दूरी है। तो फ्रेंड्स देखिए, इसका ऑप्शन है कि शून्य होगा, अनंत होगा, 25 सेंटीमीटर या माइनस पच्चीस सेंटीमीटर। तो फ्रेंड्स आप याद रखिएगा कि समतल दर्पण जो होता है उसकी फोकस दूरी अनंत होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। फ्रेंड्स, आपको जिस प्रश्न का आंसर पहले से पता हो उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। और फ्रेंड्स, यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब करें। चलिए फ्रेंड्स, दूसरे नंबर के प्रश्न को देखते हैं। आपका दूसरा नंबर का प्रश्न है कि समतल दर्पण के सामने एक वस्तु दर्पण से 10 सेंटीमीटर की दूरी पर रखी गई है तो दर्पण से प्रतिबिंब की दूरी होगी। देखिए फ्रेंड्स, आपको ध्यान देना है कि जैसे समतल दर्पण होता है ये, इससे आप वस्तु को कहीं पे भी रखेंगे, इसके द्वारा आपका जो प्रतिबिंब बनता है, जितना बड़ा आपका वस्तु रहेगा उसी वस्तु के बराबर ही प्रतिबिंब बनता है। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे जो प्रश्न पूछा है कि समतल दर्पण के सामने एक वस्तु दर्पण से 10 सेंटीमीटर की दूरी पर रखी गई है तो दर्पण से प्रतिबिंब की दूरी होगी। तो कितनी दूरी पर होगी फ्रेंड्स? तो 10 सेंटीमीटर की दूरी पर होगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा बी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। फ्रेंड्स, जितने दूरी पर वस्तु रखा जाएगा उतनी ही दूरी पर उसका प्रतिबिंब बनता है। इस सवाल को आप कंसेप्चुअल समझ गए होंगे। और किसी भी प्रश्न में आपको किसी प्रकार का डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का आपका सवाल है कि समतल दर्पण द्वारा निर्मित प्रतिबिंब का आवर्धन होगा। यहाँ पे फ्रेंड्स बताना है कि समतल दर्पण का आवर्धन क्या होता है। फ्रेंड्स, ये सभी प्रश्न आपके कई बार रिपीट हो चुके हैं, तो इस प्रश्न को आप ध्यान से देखें, इसको नोट भी कर लें आप एक जगह। तो समतल दर्पण द्वारा निर्मित प्रतिबिंब का आवर्धन क्या होता है फ्रेंड्स? तो समतल दर्पण का जो आवर्धन होता है एक होता है। इस प्रश्न का सही जवाब ए होगा, ठीक है। तो आपको याद रखना है, देखिए समतल दर्पण की फोकस दूरी क्या होता है फ्रेंड्स? तो अनंत याद रखिएगा। समतल दर्पण की आवर्धन कितना होता है? एक होता है।
फिर समतल दर्पण में जितनी दूरी पर वस्तु रखा जाता है उतनी ही दूरी पर उसका प्रतिबिंब बनता है। इन तीनों प्रश्न को आप जरूर कंसेप्चुअल याद रखिए, ठीक है। ये प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आएगा। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, सबसे इंपॉर्टेंट सवाल है फ्रेंड्स। यह आपके बोर्ड के एग्जाम में हंड्रेड परसेंटेज सवाल आएगा। ये सवाल या आए या इस पर कुछ आपके न्यूमेरिकल पूछ दे, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, आपका चौथा नंबर का सवाल है कि दर्पण की फोकस दूरी एफ तथा वक्रता त्रिज्या आर के बीच संबंध आपको बताना है। तो फ्रेंड्स याद रखिएगा कि फोकस दूरी एफ वक्रता त्रिज्या आर का क्या होता है, आधा, यानी ये फार्मूला आप याद रखिएगा, ठीक है, यही पेपर में आता है। अब चलिए ऑप्शन को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ऑप्शन देखेंगे तो एफ बराबर आर है, एफ बराबर एक बटा के आर है, टू एफ बराबर कैपिटल आर और एफ बराबर टू आर. तो इससे देखेंगे तो ऑप्शन में नहीं मिल रहा है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या है कि यहाँ दो का यहाँ तिर्यक गुणा करेंगे, टू एफ बराबर क्या हो जाएगा, स्मॉल are हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, टू एफ बराबर स्मॉल are. तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा सी वाला। यहाँ पे क्या किया गया है, वक्रता त्रिज्या कैपिटल आर लिया गया है, तो इसलिए यहाँ पे कैपिटल आर बराबर टू एफ। तो इस प्रश्न का सही जवाब आपका सी हो जाएगा। अब फ्रेंड्स चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल है कि एक उत्तल दर्पण की फोकस दूरी 20 सेंटीमीटर है, उसकी वक्रता त्रिज्या होगी। तो फ्रेंड्स देखिए, आपको क्या अभी फार्मूला बताएँ कि एफ इक्वल टू क्या बताएँ, आर बाई टू बताएँ। एफ का मान दिया है 20 और आर बाई टू, दो का यहाँ पे तिर्यक गुणा कर दे, दो का करेंगे दो दूना का चार, यानी चालीस हो जाएगा। कितना होगा फ्रेंड्स, are का मान। तो वक्रता त्रिज्या आया चालीस सेंटीमीटर। तो ऑप्शन में देखिए तो ये आपका सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। इसी प्रकार के प्रश्न आपके फ्रेंड्स बोर्ड के एग्जाम में आते हैं। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ छठवां नंबर का सवाल है कि एक अवतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या 20 सेंटीमीटर है तो इसकी फोकस दूरी होगी। देखिए मैं फ्रेंड्स, फोकस दूरी एफ बराबर क्या बताएं अभी, आर बाई टू। यहाँ एफ बराबर वक्रता त्रिज्या का मान आर का मान कितना दिया है 20 और बटा के दो, भाग देंगे कितना हो जाएगा आपका 10, कितना है 10 सेंटीमीटर। लेकिन देखिए फ्रेंड्स, ऑप्शन को ध्यान से देखिएगा कि नहीं तो आप गलत कर देंगे। यहाँ माइनस बीस सेंटीमीटर, यहाँ माइनस दस सेंटीमीटर, यहाँ चालीस सेंटीमीटर, यहाँ दस, तो आपका आया है दस सेंटीमीटर। तो आपका ऑप्शन बी वाला हो सकता है या डी वाला। लेकिन फ्रेंड्स आप याद रखिएगा कि जब अवतल दर्पण कहता है ना, तो अवतल दर्पण का क्या होता है फ्रेंड्स, अवतल दर्पण की फोकस दूरी ऋणात्मक होता है। क्या होता है, अवतल दर्पण की फोकस दूरी क्या हो जाता है, ऋणात्मक। और उत्तल दर्पण देखिए फ्रेंड्स याद रखिएगा, जो उत्तल दर्पण होता है ना, उत्तल दर्पण, उत्तल दर्पण की जो फोकस दूरी होता है क्या फ्रेंड्स, धनात्मक में होता है। समझ में आ गया होगा। अवतल दर्पण की फोकस दूरी ऋणात्मक होता है, अवतल दर्पण उत्तल दर्पण की फोकस दूरी धनात्मक। तो देखिए यहाँ पे अवतल दर्पण पूछा है तो इसलिए दस आया, लेकिन ऋण दस होगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। तो आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स सातवां नंबर का यहाँ पे सवाल देखते हैं कह रहे एक उत्तल दर्पण की फोकस दूरी होगी जिसकी वक्रता त्रिज्या कितना है, बत्तीस सेंटीमीटर। फोकस दूरी पूछ रहा है तो एफ इक्वल टू कितना होता है, F equal to R by two होता है। यहाँ वक्रता त्रिज्या आर का मान दिया है बत्तीस, बत्तीस बटा के दो कर लीजिए तो भाग देंगे तो सोलह आ जाएगा। कितना आएगा, सोलह सेंटीमीटर। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा आपका, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो आपको समझ में आ गया होगा कौन सा ऑप्शन सही होगा, बी वाला ऑप्शन करेक्ट है। चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स सभी सवालों को आप कंसेप्ट के साथ सीखिए, ठीक है, कंसेप्ट के साथ सीखेंगे तो आप प्रश्न को कभी भी बोर्ड के एग्जाम में गलती नहीं कर सकते हैं। देखिए आठवां नंबर का सवाल, किसी दर्पण के सामने किसी वस्तु को रखने पर उसका प्रतिबिंब, देखिए यहाँ ध्यान पड़िए, वास्तविक, उल्टा और आकार में क्या है, छोटा। तो आपको बताना है कि किसके द्वारा ऐसा प्रतिबिंब बनता है, उत्तल दर्पण, अवतल दर्पण या समतल दर्पण। देखिए फ्रेंड्स आपको बार बार बता चुके हैं कि जब वस्तु का प्रतिबिंब वास्तविक बनता है, उल्टा बने, वस्तु से छोटा बने, तो ये प्रतिबिंब जो बनता है आपका अवतल दर्पण के द्वारा ही बनता है। किसके द्वारा फ्रेंड्स, अवतल दर्पण के द्वारा ही बनता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स यदि आभासी कहेगा तो उसका सही जवाब क्या हो जाएगा, उत्तल दर्पण होगा। तो लेकिन यहाँ पे जब भी वास्तविक कहे, उल्टा कहे, वस्तु से बड़ा या छोटा कहे, तो वह हमेशा किसके द्वारा बनता है, समतल, अरे सॉरी दोस्तों, अवतल दर्पण के द्वारा बनता है। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। नौवां नंबर का सवाल यहाँ पे देखिए, अवतल दर्पण द्वारा किसी वस्तु का सीधा बड़ा प्रतिबिंब बनाने के लिए उसे रखना होगा। देखिए फ्रेंड्स अवतल दर्पण के द्वारा पूछा है। देखिए यहाँ पे ऑप्शन पढ़े, ध्यान से पढ़िए, सी पर, यहाँ सी का मतलब होता है वक्रता केंद्र पर, एफ का मतलब फोकस दूरी, सी और एफ का मतलब होता है वक्रता केंद्र फोकस के बीच, और पी का मतलब यहाँ पे ध्रुव और एफ के बीच। तो देखिए फ्रेंड्स आपको जब हम चित्र पढ़ा रहे थे तो आपको बताए थे फ्रेंड्स कि अवतल दर्पण के द्वारा, देखिए ये क्या है आपका अवतल दर्पण है, क्या है अवतल दर्पण, चित्र ही पूरा देख लीजिए। देखिए ये क्या है आपका, यहाँ पे जो होता है इसको ध्रुव बोलते हैं, ये हो गया एफ, और यहाँ पे होता है वक्रता केंद्र। आपको सिर्फ एक ही कंडीशन मिलता है एफ और पी के बीच में रखने पर। देखिए यहाँ से जब ये प्रकाश मुख्य अक्ष के समानांतर चलता है किरण, तो ये फोकस से होके जाती है ऐसे, ठीक है, और आपको प्रतीत होगा कि कहाँ पे पीछे की ओर निकलता है। एक प्रकाश किरण क्या होता है, वक्रता केंद्र से होके ऐसे जाती है, जिस मार्ग से जाती है उसी मार्ग से परावर्तन होने के बाद चली जाती है, ठीक है। लेकिन यह प्रतिबिंब कहाँ जाता है, पीछे, तो यहाँ पे क्या बनता है आपका, उल्टा बनता है, क्या सीधा बनता है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स आपको कहा है अवतल दर्पण के द्वारा ये छठवां कंडीशन, छठवें कंडीशन में आपका सिर्फ अवतल दर्पण के द्वारा सीधा प्रतिबिंब बनता है और वस्तु से क्या बनता है, बड़ा बनता है। यहाँ पे देख सकते हैं प्रतिबिंब यहाँ पे बना है और एफ और पी के बीच में रखने पर ही वस्तु का सीधा प्रतिबिंब बनता है, वो अवतल दर्पण के द्वारा। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो आपको समझ में आ गया होगा कंसेप्ट भी और ऑप्शन कैसे इसका निकाला जाता है।
चलिए फ्रेंड्स, आपको अगला सवाल दसवां नंबर का बताते हैं। किसी दर्पण से आप चाहें कितनी ही दूरी पर खड़े हों, आपका प्रतिबिंब सदैव सीधा प्रतीत होता है। देखिए फ्रेंड्स, अब यहाँ पे कंडीशन दे दिया है कि आप दर्पण से चाहे जितनी ही दूर पर खड़े हो, आपका सदैव कैसा प्रतिबिंब बनना चाहिए, सीधा। ऑप्शन पढ़िए, समतल दर्पण, उत्तल, अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण, समतल तथा उत्तल दर्पण। देखिए फ्रेंड्स, अभी आपको सीधा वाला बताएं, देखिए आपको जो अवतल दर्पण होता है उसमें छह कंडीशन बनता है, जिसमें से आपका छठवां जो कंडीशन होता है उसमें ही आपका सीधा प्रतिबिंब बनता है केवल। इसके अलावा जो पांच कंडीशन होता है उसमें वास्तविक बनता है, वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनता है। तो ये वाला ऑप्शन तो हो नहीं सकता है। अब देखिए समतल दर्पण जो है फ्रेंड्स, समतल दर्पण के द्वारा आपका क्या होता है, सदैव सीधा प्रतिबिंब बनता है। अभी आपको ऊपर बताया कि समतल दर्पण के द्वारा कैसा प्रतिबिंब बनता है, सीधा बनता है। और उत्तल दर्पण के द्वारा एक ही कंडीशन बनता है और उसमें प्रतिबिंब कैसा बनता है, चाहे वस्तु को कहीं पे रख दे, अनंत पे रखें या कहीं पे रखें, उसका प्रतिबिंब सीधा बनता है। तो इसका मतलब हुआ कि आपका सीधा जो प्रतिबिंब बनता है समतल और उत्तल दोनों के द्वारा। तो ऑप्शन डी वाला देखिए, इसमें दिया है समतल दर्पण और उत्तल दर्पण दोनों के द्वारा सीधा प्रतिबिंब बनता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया होगा। अब चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल है, देखिए फ्रेंड्स चित्र दिया है ये, इसको देख के इसमें से ऑप्शन बताना है कि कौन सा चित्र सही होगा। पहला ऑप्शन देख सकते हैं, दूसरा, तीसरा और चौथा। देखिए फ्रेंड्स, आपको जब पढ़ा रहे थे तो बताए थे कि जब कोई भी प्रकाश किरण मुख्य फोकस होकर जाता है तो लेंस से अपवर्तन के बाद क्या होता है, मुख्य अक्ष के समानांतर हो जाता है। किसके समानांतर? मुख्य अक्ष के समानांतर हो जाता है। तो ये वाला किरण खोज लीजिए, इसमें कौन सा सही होगा। तो इसको जब ध्यान से देखेंगे तो बी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। सॉरी दोस्तों, ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अब चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का आपका सवाल है कि दो माध्यमों के सीमा पृष्ठ पर एक प्रकाश किरण लंबवत आपतित होती है तो अपवर्तन कोण होगा। देखिए फ्रेंड्स इस प्रश्न को समझिए। देखिए ये क्या है आपका एक माध्यम, मतलब दो माध्यम एक ही पृष्ठ खींच लिए। ये मान लीजिए फर्स्ट माध्यम है, सेकेंड माध्यम है, यहाँ से एक अभिलंब खींच लिए। ठीक है, ये अभिलंब पहले से है, इसे क्या बोलेंगे, अभिलंब। ध्यान से समझिए फ्रेंड्स, ये सभी सवाल आपको कंसेप्ट के साथ सीख ले, कभी गलती नहीं होगा। अब करें दो माध्यमों के सीमा पृष्ठ पर प्रकाश किरण लंबवत आपतित होता है, यानी प्रकाश किरण क्या होता है, जो अभिलंब है इसी पे प्रकाश ये पड़ रहा है, यानी ये क्या है, प्रकाश। तो आपको पूछ रहा है कि आप अपवर्तन कोण क्या होगा। देखिए फ्रेंड्स, अपवर्तन कोण का मतलब क्या होता है कि अभिलंब और अपवर्तित किरण के बीच में जो कोण बनता है इसे ही क्या बोलते हैं, अपवर्तन कोण। तो फ्रेंड्स देखिए अभिलंब और प्रकाश किरण दोनों एक ही अक्ष पे है, तो क्या हो जाएगा, इसके बीच में कोई कोण बनेगा तो कोई कोण नहीं बनेगा, तो इसका मतलब इसके बीच में कितने अंश का कोण बनेगा, जीरो अंश का। तो इस प्रश्न का सही जवाब कौन सा होगा, ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवाल को, तेरहवां नंबर का सवाल देखते हैं कि उत्तल लेंस होता है। आप ऑप्शन पढ़िए, यह बीच में से मोटा होता है, यह किनारे पर पतला होता है, यह बीच में से पतला होता है, यह ए और बी दोनों होगा। देखिए फ्रेंड्स, आप जब पढ़े होंगे उत्तल लेंस जब आपको पढ़ाए थे तो उसमें बताए थे कि उत्तल लेंस का चित्र पर देखिए, देखिए ये क्या है आपका उत्तल लेंस। उत्तल लेंस देखेंगे तो ये बीच में से क्या है, मोटा है। ये देखिए मोटा है कि नहीं, ये मोटाई है, ये मोटा है, बीच में से क्या है आपका, मोटा है। इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा कि यह बीच में से मोटा होता है, तो इस प्रश्न का सही जवाब ए हो जाएगा। लेकिन फ्रेंड्स जब अवतल लेंस पूछते हैं तो देखिए अवतल लेंस ऐसे बनता है, आप पढ़े होंगे तो आपको पता होगा कि अवतल लेंस यह होता है, ये बीच में से क्या होता है, बीच में से पतला होता है। तो उत्तल लेंस के जगह पर कभी-कभी आपको अवतल लेंस दे देता है, तो अवतल लेंस को भी ध्यान दीजिएगा आप, ठीक है। तो अवतल लेंस बीच में से पतला और उत्तल लेंस जो होता है बीच में से मोटा होता है। अब चलिए फ्रेंड्स चौदह नंबर का सवाल यहाँ पे देखते हैं कि वायु में प्रकाश की चाल कितना है, तीन गुणे दस पे आठ मीटर प्रति सेकेंड, जबकि एक पदार्थ में उसकी चाल कितना एक दशमलव पाँच गुणे दस पे आठ मीटर प्रति सेकेंड हो जाती है, तो पदार्थ का अपवर्तनांक क्या हो जाए, क्या होगा। देखिए फ्रेंड्स पदार्थ के अपवर्तनांक का फार्मूला क्या होता है, तो एन से दिखाते हैं, एन बराबर होता है सी अपान भी। यहाँ सी क्या है, वायु में प्रकाश की चाल, भी क्या है, पदार्थ या माध्यम में प्रकाश की चाल। तो वायु में प्रकाश की चाल को किससे दिखाते हैं, सी से, तो सी का मान यह हुआ। पदार्थ में इसकी चाल कितना होता है, इसको भी से दिखाते हैं, तो भी का मान हुआ एक दशमलव पाँच गुणे दस पे आठ मीटर प्रति सेकेंड। तो यहाँ प्रकाश की चाल सी का मान हुआ तीन गुणे दस पे आठ और भी का मान कितना हुआ एक दशमलव पाँच गुणे दस पे आठ। देखिए दस पे आठ से दस पे आठ कट जाएगा। अब तीन में भाग देना एक दशमलव पाँच का, देखो देखो यहाँ से दशमलव हटाएंगे तो क्या हो जाएगा, ऊपर एक जीरो बढ़ जाएगा, तीसों का बटा के पंद्रह हो जाएगा, पंद्रह के हम पंद्रह, पंद्रह दूना के तीस, तो कितना आएगा अपवर्तनांक दो। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा डी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। बहुविकल्पी में इस प्रकार के भी प्रश्न पूछे जाते हैं, तो इसको सम, इसको आप ध्यान से देख लीजिएगा। अब चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल है पंद्रह नंबर का कि लेंस बनाने में प्रयुक्त नहीं होता है, तो ऑप्शन है जल का प्रयोग नहीं होता है, कांच का नहीं होता है, या प्लास्टिक का या मिट्टी का। तो फ्रेंड्स लेंस बनाने में फ्रेंड्स आप प्रयुक्त नहीं करते हैं तो मिट्टी का प्रयोग नहीं करते हैं, तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। फ्रेंड्स इसके अलावा याद रखिएगा कि लेंस बनाने में आप जल का भी प्रयोग करते हैं, कांच में भी बनता है और प्लास्टिक से भी बनता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए आपके पंद्रह मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रकाश के अपवर्तन और परावर्तन से संबंधित क्वेश्चन कराए हैं। ये सभी क्वेश्चन आपके पेपर में कई बार रिपीट हो चुका है और आने वाले पेपरों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट साबित होगा। फ्रेंड्स ये प्रकाश के परावर्तन तथा अपवर्तन से संबंधित पार्ट वन था और कुछ समय के बाद आपको पार्ट सेकेंड अपलोड कर देंगे जिसमें और प्रकाश से परावर्तन तथा अपवर्तन संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चन शामिल रहेंगे। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।